Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप पता करना चाहो कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi, यानी कि आपको लगता है कि आपका WhatsApp किसी ने हैक किया है, तो आप किस तरीके से चेक कर पाओगे कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi, किस तरीके से पता कर पाओगे। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि हमारा WhatsApp hack hai ya nahi, किस तरीके से हम चेक कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको अपने WhatsApp ऐप को ओपन कर लेना है और WhatsApp ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, पहला ट्रिक मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आप पता कर पाओगे कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi. तो पहला सेटिंग, पहला तरीका ये है फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको लिंक डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर लिंक ए डिवाइस का ऑप्शन शो होगा। उसके जस्ट नीचे अगर कोई डिवाइस स्टेटस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर कोई किसी डिवाइस का नेम यहाँ पर शो हो रहा है, तो आपका WhatsApp किसी ने हैक किया। जैसा कि फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपने दूसरे फ़ोन में इस WhatsApp को लॉगिन किया है तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपके भी WhatsApp को किसी ने हैक किया होगा तो इस तरीके से आप में शो होता होगा। बट अगर आप में इस तरीके का ऑप्शन शो नहीं होता, इस डिवाइस स्टेटस यहाँ पर शो नहीं होता है, तो यहाँ पर सिर्फ लिंक ए डिवाइस का ऑप्शन शो होता होगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपका WhatsApp किसी ने हैक नहीं किया है अगर आपको सिर्फ लिंक ए डिवाइस का ऑप्शन शो होता है। बट अगर आप में इस तरीके से भी शो होता है तो सिंपली आपको क्या करना है कि इसी डिवाइस पर इस तरीके से क्लिक करना है और उस पर यहाँ पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी लॉगआउट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही लॉगआउट के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स, आपका WhatsApp जो हैक किया होगा उसके फ़ोन से लॉग आउट हो जाएगा, यानी कि उस फ़ोन से लॉग आउट हो जाएगा। आपका WhatsApp चैट जो भी रहा होगा वो सारा का सारा उसके फ़ोन से डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप बचा सकते हो कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi, तो इस तरीके से आप पता कर सकते हो। मैं आपको अब दूसरा तरीका बता देता हूँ कि किस तरीके से आप पता कर पाओगे कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi. तो इसके लिए भी आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। सेकंड, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अब सेटिंग्स के क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर चैट्स का ऑप्शन शो होगा, इसी चैट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब चैट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको चैट बैकअप का ऑप्शन शो होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर गूगल अकाउंट लिखा हुआ होगा। तो अगर आपका जीमेल यहाँ पर शो होता है फ्रेंड्स तो आपका WhatsApp hack नहीं है। बट अगर आप किसी का दूसरे का जीमेल यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो फ्रेंड्स आपका WhatsApp यहाँ पर किसी ने हैक किया है और आपके सारे चैट को अपने गूगल ड्राइव में सेव कर रहा है और डाउनलोड कर रहा है और वो देख रहा है कि आप किस किस से बात कर रहे हो आप अपने WhatsApp में। अगर दूसरे का जीमेल आईडी शो होता है तो आपको कंफर्म हो जाना है कि यहाँ पर आपके WhatsApp के चैट को किसी ने डाउनलोड कर रहा है, बैकअप ले रहा है।
अगर आपका जीमेल शो हो रहा है तो यहाँ पर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपका WhatsApp hack नहीं है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप पता कर सकते हो कि आपका WhatsApp hack hai ya nahi. तो ये दो तरीका था जिसकी मदद से आप पता कर पाओगे। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।